कैसा रहेगा वर्ष 2023 सिंग राशी के जातकों के लिए आईए जानते हैं वर्ष 2023 सिंग राशी के जातकों के जीवन में एक ऐसा वर्ष साबित होगा जहां आपको करने के लिए बहुत कुछ होगा और अपनी काबिलियत दिखाने का बार-बार मौका प्राप्ठ होगा वर्ष की शुरुवात में छटे भाव में उपस्थिच शनी महाराज आपको अपने विरोधियों पर विजय दिलाएंगे और कोट कचरी जैसे मामलों में भी अच्छी सफलता दिलाने में आपको मददगार साबित होंगे तो वही 17 जनवरी को गोचर के बाद आपके सब्तम भाव में प्रवेश करेंगे सब्तम भाव में जाकर यह दिक्बल से युक्त हो जाएंगे और अत्यन्त प्रभावशाली हो जाएंगे इसके परिणामस्वरूप आपके व्यापार में उत्तम सफलता के योग बनाएंगे और दामपत्य जीवन में भी अच्छी स्थिती निर्मित होगी कुछ कार्यों को लेकर आपको मानसिक तनाव महसूस हो सकता है लेकिन आप उसको खुद पर हावी नहीं होने देंगे तो समझना चाहिए कि यह गोचर आपको बहुत ज्यादा लाव प्रदान करेगा जन्वरी का महीना आपके लिए आर्थिक रूप से उतार चड़ाव से भरा रहेगा लेकिन आप अपने विरोधियों पर जीत दर्स करेंगे यदि आपके विरुध कोई मुकदमा चल रहा है तो जन्वरी में उसमें आपके पक्ष में कोई ना कोई फैसला आ सकता है इससे आपको बहुत ज्यादा खुशी होगी शिक्षा राशिफल 2023 के अनुसार यह वर्ष सिंग राशी के विद्यार्थियों के लिए अच्छे परिणामों की आशा करने का समय रहेगा सूर्य और बुध वर्ष की शुरुवात में पंचम भाव में रहकर आपकी बुद्धी का विकास करेंगे आपकी स्मृती भी मजबूत होगी और आप जो भी पढ़ेंगे वह आपको आसानी से कंठस्त हो जाएगा आपके पंचम भाव स्वामी के ब्रहस्पती अश्टम भाव में होने से आपका मन रहस्यमय और गूर विशों के प्रती ज्यादा जुकाव महसूस करेंगा लेकिन अप्रेल में जब ब्रहस्पती का गोचर आपके नवम भाव में होकर पंचम भाव पर प्रभाव डालेगा तो शिक्षा में उत्तम परिणाम मिलने के योग बनेंगे आपका सहेज ध्यान अपनी पढ़ाई की ओर ही होगा और उसकी वज़ह से आप अपनी पढ़ाई पर एकागरता के साथ अच्छे से ध्यान दे पाएंगे और उसके आपको उत्तम परिणाम प्राप्ठ होंगे शुरुआत में शनी के छटे भाव में होने से प्रतियोगी परिख्षाओं में अच्छे परिणाम मिलने की उम्मीद की जा सकती है करियर राशिफल 2023 के अनुसार इस वर्ष सिंग राशी के जातकों को वर्ष की शुरुआत में अपने करियर में अच्छी उचाई प्राप्ठ करने का मौका मिल सकता है आपने जो मेहंत की है वहाँ आपके लिए बहुत काम की साबित होगी आपके अधिकार क्षेतर में बढ़ोतरी हो सकती है और आपकी पदोनती होने के योग बन रही है 17 जनवरी के बाद जब शनीदेव आपके सब्तम भाव में आएंगे तो आपके करियर में उत्तम उन्नती प्रदान करेंगे 22 अप्रेल के बाद से ब्रहस्पती के गोचर के कारण नौकरी पेशा जातकों का ट्रांसफर होने की भी संभावना है आर्थिक राशिफल 2023 के अनुसार सिंग राशी के जातकों को इस वर्ष अच्छे परिणाम मिलने की उम्मीद करनी चाहिए वर्ष की शुरुआत बहुत अच्छी होगी और सूर्य महाराज की क्रिपा से आपको उत्तम धन की प्राप्ती होगी सूर्य की द्रिष्टी एकादश भाव पर होने से आपके द्वारा की गई मेहन्थ आपको अच्छे धन लाब की प्राप्ती का मौका प्रदान करेगी शनी के सब्तम भाव में गोचर करने से व्यापार से भी अच्छे लाब के योग बनेंगे और ब्रिहस्पती जब नवम भाव में गोचर कर जाएंगे तब आपको अच्छे परिणा मिलने शुरू हो जाएंगे हालांकि सबसे बढ़िया समय अप्रेल से जून के बीच रहेगा इस दौरान सरकारी क्षेत्र से लाब मिल सकता है और अपने कार्यक्षेत्र में भी धन लाब के प्रबल योग बनेंगे प्रेम व पारिवारिक राशिफल 2023 के अनुसार वर्ष 2023 में सिंग राशी के लोग प्रेम संबंदों में बहुत ज्यादा सफलता की उम्मीद कर सकते हैं वर्ष की शुरुवात में सूर्यम बुद्ध के साथ पंचम भाव में रहेंगे जो आपके प्रियतम को बुद्धिमान व्यक्ती के रूप में परिभाशित करेंगे वर्ष 2023 में वैवाहिक जीवन को लेकर आप निश्चिन्त रह सकते हैं 22 अप्रेल को ब्रिहस्पती के आपके नवम भाव में गोचर करने के बाद जब ब्रिहस्पती की द्रिष्टी आपके पंचम भाव पर पड़ेगी तो वह समय आपके प्रेम संबंधों के लिए बहुत बढ़िया रहेगा 23 वर्ष की शुरुवात में मंगल की द्रिष्टी आपके चतुर्थ भाव पर होने से और आपकी राशी पर होने से आपके स्वभाव में थोड़ी उग्रता रहेगी जिसका प्रभाव पारिवारिक जीवन पर पड़ेगा स्वास्थ्य, स्वास्थ्य के द्रिष्टिकोन से देखे तो वर्ष की शुरुवात आपको अपने स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए क्योंकि पंचम भाव में सूर्य और बुद्ध की युती होगी तो छटे भाव में शनी और शुक्र विराजमान ह होंगे। ग्रहस्थ्य महाराज आपके अश्टम भाव में बैठे होंगे तथा नवम भाव में राहु महाराज विराजमान होंगे। यह सभी ग्रह स्थितियां इस बात की और इशारा करती है कि आपको उदर रोग, नसों से संबंधित समस्या, मानसिक तनाव और अवसात तथा गुप समस्या होने की स्थिती बन सकती है। आपको बड़ी आंत में भी कोई समस्या हो सकती है, इसलिए यदि इन में से कोई भी समस्या महसूस होती है, तो उसके लिए तुरंट चिकितसत से संपर्क करना अच्छा रहेगा। उपाएं प्रति दिन सूर्य को अर्ग्य दे और शनिवार के दिन मंदिर में काले तिलों का दान करे। सिंग राशी का वर्ष 2023 में शुब रंग पीला नारंगी एवं सफेद रहेगा और शुब अंग एक नौ पठारा रहेगा। प्रिय दर्शक यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करे शेर करे दोस्तों के साथ और चैनल सब्सक्राइब करे। वीडियो देखने के लिए आप सभी दर्शकों का सहरिदय धन्यवार।